एक छोटा सा पेड़ में आम तोड़ा था, इसके कारण उसकी हत्या हो गई। आज सारे लोग चुप हैं। Chirag Paswan अभी तक उनके उस परिवार के लिए कोई ट्वीट नहीं है। ये पासवान समाज को या फिर रविदास समाज को या फिर किसी माझी समाज का है, किसी माझी समाज की बेटे की इज्जत आबरू लूटी जाती है तब भी लोग चुप हैं, या फिर किसी रविदास समाज के बेटे की हत्या होती है तब भी चुप है, या आज आज पासवान समाज के बेटे की हत्या हुई तब भी चुप है। पासवान समाज के जो लोग हैं जो कहते हैं कि Chirag Paswan हमारे समाज के एक बड़ा योद्धा है, हमारे समाज के आने वाले भविष्य हैं, तो क्या Chirag Paswan इस घटनाएं पर अभी तक उनकी उनकी प्रतिक्रिया क्यों नहीं आई? वो जब इस देश में संविधान है तब, अगर इस देश से संविधान खत्म हो गया तो क्या Dalit समाज की स्थिति होगी, जरा इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। किसी सरकार में सुरक्षित नहीं है, कोई सरकार Dalit समाज की सुरक्षा की व्यवस्था नहीं किया है। हमेशा से चाहे भाजपा हो, चाहे जेडी हो, चाहे RjD हो, सबने Dalit समाज को ठगने का काम किया, उनकी इज्जत आबरू लूटने का काम किया है, उनकी हत्या करवाने का प्रयास किया है। जब समझिए जीतन राम मांझी एक Dalit समाज से आते हैं, उनकी सभा में खुलेआम बोला जाता हो कि चार सौ पार जब हमारी सीटें आएगी, भाजपा की चार सौ चार सौ पार जब सीटें आएगी तो इस देश का संविधान बदल, बदल दिया जाएगा। कि लोगों की वजह से आज Dalit समाज के लोगों को न्याय नहीं मिल पाता है। Dalit समाज के ऊपर जो हत्याएं हो रही है, इन लोगों का कारण यही Dalit समाज के जो नेता हैं वो कारण बनने पड़े हैं। देखिए बात कर ले Dalit समाज की आखिर लगातार हत्याएं क्यों हो रही है, इसका जिम्मेदार कौन है और कौन Dalit समाज की हत्या पर राजनीति कर रहा है, एक बड़ा सवाल है। तो जरा समझिएगा, चाहे खुसरूपुर की घटना हो या फिर मुजफ्फरपुर की घटना हो, चापाकल से पानी पीने पर मार दिया गया या मुंह में पेशाब पिलाया गया, दो दिन पहले की घटना है। जानकारी धीरे धीरे सब लोगों को मिल रही है और आप शायद आप आपके पास भी यह जानकारी गई होगी। जरा समझिएगा कि Barh की घटना है, Barh में भेटगांव की घटना है, पटना जिला में है, कोई क्यों नहीं बोल रहा है? आखिर Dalit समाज की जब जब भी हत्याएं होती है तो कोई क्यों नहीं बोलता है? इसका बड़ा कारण भी है, वो सारे कारण हम आपको बताएंगे। उसके पहले मैं आपको बता दें, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी बात कर लें कि आखिर Dalit समाज की हत्याएं लगातार क्यों हो रही है, इसका जिम्मेदार कौन है। जरा समझिएगा कि Barh में घटनाएं घटी जिसे सुनकर, Barh में एक ऐसी दर्दनाक घटना घटी जिसे सुनकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगा। जरा समझिएगा कि Barh में Dalit समाज यानी पासवान समाज के एक लड़के, नौ साल के लड़के को महज आम आम का गुच्छा तोड़ने पर उसकी हत्या कर दिया गया। नाम भी नाम भी जिक्र किया गया, अगड़ी जाति के लोग हैं, मतलब समझिए सिर्फ सिर्फ इसलिए मारा गया कि वो आम तोड़ा था, एक छोटा सा पेड़ में आम तोड़ा था, इसके कारण उसकी हत्या हो गई। आज सारे लोग चुप हैं।
क्योंकि देख लीजिए, बात यह भी कर ले कि Dalit समाज के लोग आते हैं, ये पासवान समाज को या फिर रविदास समाज को या फिर किसी माझी समाज का है, किसी माझी समाज की बेटे की इज्जत आबरू लूटी जाती है तब भी लोग चुप हैं, या फिर किसी रविदास समाज के बेटे की हत्या होती है तब भी चुप है, या आज आज पासवान समाज के बेटे की हत्या हुई तब भी चुप है। वो नेता नहीं बोलेंगे, क्योंकि जो लोग Dalit समाज के बड़े हितैषी बन रहे हैं, Dalit समाज के Dalit समाज के कहते हैं कि Dalit समाज की इज्जत आबरू के लिए हम लड़ रहे हैं और इनकी आवाज़ उठाएंगे संसद भवन में जाके, विधानसभा में इसकी आवाज़ को हम लोग बुलंद करते हैं। तो आज समझिए जरा सा कि Barh की घटना, इस पर कौन बोल रहा है। खास करके Dalit समाज के लोगों के लिए चिंता का विषय है कि आखिर Dalit समाज की हत्याएं, उनकी इज्जत आबरू क्या ऐसे ही लूटी जाएगी? जो हत्या करने वाले हैं, जो इज्जत इज्जत आबरू लूटने वाले हैं, वो खुलेआम ऐसे ही घूमते रहेंगे, उनको सजा नहीं मिलेगी? एक बड़ा सवाल है। उसका कारण है हमारे नेता, Dalit समाज के जो नेता हैं, वो कारण है कि सबसे बड़ा कारण है, क्योंकि उनको कुर्सी प्यारी है, वो इसलिए नहीं बोलते हैं। आने वाला समय में देख लीजिएगा, अभी चुनाव का समय है, सब लोग आपके Dalit बस्ती में जाएंगे, कहेंगे हम Dalit समाज के हितैषी हैं, आपके समाज से आते हैं, आप हमको वोट करिए। लेकिन जरा समझिए कि आखिर पासवान समाज के जो लोग हैं, जो कहते हैं कि Chirag Paswan हमारे समाज के एक बड़ा योद्धा है, हमारे समाज के आने वाले भविष्य हैं, तो क्या Chirag Paswan इस घटनाएं पर अभी तक उनकी उनकी प्रतिक्रिया क्यों नहीं आई? वो वो क्यों नहीं मिलने गए उस पीड़ित परिवार से? एक बड़ा सवाल है कि नहीं, खास करके उनके समर्थकों के लिए जो कहते हैं Chirag Paswan जिंदाबाद, Chirag Paswan जिंदाबाद, पशुपति पारस जिंदाबाद, तो फिर Chirag Paswan पशुपति पारस जिंदाबाद करते रहे और हमारे समाज की हत्याएं इस तरह से होती रहेगी कि Dalit समाज Dalit समाज के लोग किसी सरकार में सुरक्षित नहीं है। कोई सरकार Dalit समाज की सुरक्षा की व्यवस्था नहीं किया है। हमेशा से, चाहे भाजपा हो, चाहे जेडी हो, चाहे RjD हो, सबने Dalit समाज को ठगने का काम किया, उनकी इज्जत आबरू लूटने का काम किया है, उनकी हत्या करवाने का प्रयास किया है। आखिर Dalit समाज के लोग किस किस सरकार में अपने आप को सुरक्षित महसूस करेगा, एक बड़ा सवाल है। क्योंकि इसी सरकार में जब समझिए जीतन राम मांझी एक Dalit समाज से आते हैं, उनकी सभा में खुलेआम बोला जाता हो कि चार सौ पार जब हमारी सीटें आएगी, भाजपा की चार सौ चार सौ पार जब सीटें आएगी तो इस देश का संविधान बदल, बदल दिया जाएगा। तो समझ लीजिए कि भाजपा के साथ में जो Dalit समाज के नेता हैं, किस मुंह से हैं कि लोगों की वजह से आज Dalit समाज के लोगों को न्याय नहीं मिल पाता है। Dalit समाज के ऊपर जो हत्याएं हो रही है, इन लोगों का कारण यही Dalit समाज के जो नेता हैं वो कारण बनने पड़े हैं। नहीं तो आज Dalit समाज के जो लोग हैं वो योद्धा हैं, लड़के चाहे तो अपने अपनी हक अधिकार के लिए अपने न्याय छीन सकता है, लेकिन इन लोगों की वजह से आज उनको न्याय नहीं मिल पाता है। एक बड़ा सवाल है दोस्तों। लेकिन अब आपको सोचना पड़ेगा कि लोकसभा चुनाव है, लोकसभा चुनाव के बीच में खासकर Dalit समाज के जो नेता हैं वो आपके बीच में आएंगे और आपके न्याय की बात करेंगे, आपके इज्जत आबरू की बात करेंगे और आपको राजनीति में भागीदारी की बात करेंगे। राजनीति की भागीदारी की बात कर ले, यह आपको साफ तौर पे मालूम है कि चाहे Chirag Paswan हो, चाहे जीतन राम मांझी हो, चाहे और अन्य Dalit Dalit नेता हो बिहार में, वो सबकी भागीदारी क्या है इस देश में, ये सबको मालूम है, खास करके बिहार में भी। लेकिन इसके कारण ये भी है कि लोगों की भागीदारी नहीं मिली, या फिर अगर जिनको मिल रही है वो समा, जिस समाज से आते हैं उसी समाज के लोगों को हत्या करवा हत्या, हत्या करवाने के पीछे इन लोगों का हाथ होता है। आज देख लीजिए चाहे राकेश पासवान रा, राकेश पासवान की बात कर ले या फिर ज्योति पासवान की बात कर ले, क्या इन लोग इन परिवार को न्याय मिल मिल गया? एक बड़ा सवाल है। तो आज आज समझ लीजिए बाढ़ में जो घटनाएं घटी, आखिर पासवान समाज का, Dalit समाज का बेटा है, इनको न्याय मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये भी अब देखना होगा। खासकर Chirag Paswan जी से एक बड़ा सवाल है और Chirag Paswan जी से एक सवाल पूछना भी चाहिए, क्योंकि वो बताते हैं कि पासवान समाज के बड़े आने वाले भविष्य हैं, भावी मुख्यमंत्री। उनके लोग कहते हैं कि उनके भावी मुख्यमंत्री है, पासवान समाज से आते हैं, वो सबों की राजनीति कर, राजनीति करना चाहते हैं, लेकिन सबों की राजनीति के साथ साथ में वो समाज को कहाँ भूल रहे हैं, एक बड़ा तो सवाल है ही है। बाकी इस वीडियो के माध्यम से आप लोग क्या समझते हैं, खास करके Dalit समाज के जो शुभचिंतक हैं, Dalit समाज के जो लोग हैं, वो उन लोगों के लिए एक बड़ा सवाल है। आप लोग क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा।